हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Doon Tastes में। आज की रेसिपी होने वाली है अंडे और मटर की ग्रेवी से, जो कि बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से हमने बनाई है और एकदम खाने में एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना बाउल में आप लोग थोड़ा सा पानी इसमें डाल दीजिएगा और जब पानी हल्का सा कुनकुना हो जाए तब उसमें साबुत आप इसमें हरी मिर्ची रखिएगा और चॉप की हुई इसमें अदरक रखिएगा और उसके बाद में कुछ ना साबुत लहसुन छील के इसमें मतलब रखना है आपको। और फिर उसके बाद में प्याज भी दो हिस्से में कट करके छील करके रखिएगा। और टमाटर मैंने इसमें साबुत रखे हैं, आप चाहें तो बीच से चॉप करके रखिएगा। अब इसमें थोड़ी सी मैंने एक छोटे बाउल में मटर रख, रखी है, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा मटर में। अब इसके बाद में फिर ये छोटे बाउल में मटर हो जाएगी पानी के साथ में। फिर उसके ऊपर आप ना एक बड़े बाउल में अंडे डालिएगा और अंडे में फिर आप ना जितना भी हो सके, मैंने पाँच से छः अंडे लिए हैं। अब इसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स इसमें आप डाल के अच्छी तरीके से ना फेंटिएगा। जब ये अंडे ना अच्छी तरीके से फिट जाएँगे और ये नमक और लाल मिर्च खूब अच्छी तरीके से अंडों में फिट जाए, तब तक इसको फेंटने के बाद में फिर हमें उसी बॉल में इसको फिर रख के और ऊपर से ना ढक्कन ढक देना है। तो इसके ऊपर हम ना अब ढक्कन ढक के 20 से 25 मिनट के लिए एकदम मीडियम फ्लेम में आपको कुक करना है। तो ये देखिए 20 से 25 मिनट में ये हमारा अंडा अच्छी तरीके से कुक हो गया है। तो एक चक्कू की हेल्प से आप ना इसको चेक कर लीजिएगा। अब इसके बाद जब अंडा हमारी अच्छी तरीके से कुक हो गए हैं और उसके बाद मटर भी कुक हो गई है। अब इसको हम लोग ना साइड से चाकू की हेल्प से ऐसे चारों तरफ से घुमा घुमा के ये जो अंडा है इसको हमें निकालना है। तो ये ना बहुत ही आसानी से ये आपका अंडा निकल जाएगा। तो अब ना इसको एक प्लेट में ये हम ना ये ये पूरा एकदम केक की तरह बन गया है बाउल में। तो इसको ना निकालने के बाद में अब हम ना पीस से जैसे छोटे छोटे पीस बनाएँगे। तो मैंने ना इसके ना जैसे पनीर के हमारे पीस होते हैं उस शेप में बनाए हैं। आप चाहें तो किसी भी शेप में इन अंडे के पीस को बना सकते हैं। तो मैंने पनीर के शेप में ना छोटे छोटे पीस काट लिए थे कि जो एकदम देखने में ना पनीर की तरह लग रहे हैं। और ये वाकई जब ये हमारी ना ये सब्ज़ी बनकर ग्रेवी बनकर जब रेडी होगी ना तो बिल्कुल एकदम मटर पनीर की तरह लगेगी। तो ये देखिए अब ये अब हम ना अब दोबारा अब इसको फिर से हम ये मटर निकाल लेते हैं। अब मटर निकालने के बाद में जो भी हमने ये हरी मिर्ची, टमाटर, लहसुन ये सब हमने जो पानी में इनको कुक किया था तो इन सबको भी आप एक प्लेट में निकाल लीजिएगा। तो सारे निकालने के बाद में अब मैंने टमाटर को ना बीच से ना ये दो कट दो कट में कर लिया है। अब इसके बाद में इसके ना हमें स्किन उतारनी है। तो जब टमाटर बॉयल हो जाते हैं तो बहुत आसानी से स्किन निकल जाती है। अब इन सबको हमें फिर ना सारी स्किन निकालने के बाद में एक मिक्सर ग्राइंडर में ना सारे मसालों का एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। तो अब मैं ये मसालों का ना अच्छे से एकदम फाइन पेस्ट बनाऊँगी। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर रेडी है। अब एक बाउल में मैंने थोड़ा सा सरसों का ऑयल लिया है, उसमें आधी चम्मच काली मिर्च, आधी चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, और पाँच से छः मैंने लौंग इसमें डाल के फ्राई करी है। फ्राई करने के बाद में जो हमने ये मसाला मिक्सी के जार में जो अच्छी तरीके से पीस लिया था, उनको फिर हम ना इस तेल में डाल के और मतलब कुक करेंगे। तो इनको मसाले को जब तक ये हमारा हल्का हल्का ऑयल ना रिलीज़ होने लगे तब तक कुक करना है। अब इसमें मैंने एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर इसमें डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और इसमें फिर थोड़ी सी हमें ना लाल पाउडर ऐड करना है और उसके बाद में लाल पाउडर जब हम ऐड कर देंगे फिर अच्छी तरीके से इनको मसालों में अच्छी तरीके से मतलब मिक्स कर लेना है और इसको हमें कुक करना है सारे मसालों को अच्छी तरीके से। तो ये देखिए अब ये सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए थे। तो अब इसके बाद में आप ना थोड़ा सा अपना टेस्ट के हिसाब से नमक डालिएगा, क्योंकि हमने ना अंडे में भी नमक ऐड किया है तो अपना हिसाब से आप इसमें नमक ऐड कीजिएगा। और नमक ऐड करने के बाद में अब इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए ना कुक करेंगे। तो देखिए जब ये हमारा हल्का सा ऑयल रिलीज़ होने लगेगा तब इसमें हम ना कसूरी मेथी ऐड करेंगे। तो थोड़ी सी कसूरी मेथी डालने के बाद फिर से हम इसको अच्छी तरीके से मसाले को फ्राई करेंगे कि जब तक कि ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। तो अब ये देखिए हमारा ऑयल ना खूब अच्छी तरीके से रिलीज़ हो गया है। और अब इसमें जब ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो जाएगा तब इसमें आप ना ये बॉयल की हुई मटर ऐड करके और फिर मटर को भी तीन से चार मिनट में के लिए मीडियम फ्लेम में कुक करिएगा। इससे ना मटर में भी बहुत अच्छा मसालों का टेस्ट आ जाएगा। अब जब मटर हमारी कुक हो जाएगी फिर इसमें ना घर में रखी हुई एक से दो चम्मच आप ना इसमें मलाई ज़रूर ऐड कीजिएगा। मलाई ऐड करने से ना इस सब्ज़ी की जो ग्रेवी है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, एकदम लगेगी कि जैसे हमारे ढाबा स्टाइल हमारी ये सब्ज़ी है। तो मलाई थोड़ी सी ज़रूर इसमें ऐड कर दीजिएगा। अब मलाई को भी ऐड करके अच्छे से भून लिया है मैंने। अब इसके बाद में इसमें जो हमने अंडे के छोटे छोटे पीस वो कट किए थे पनीर के शेप में, तो उसी शेप में आप ना अब ये अंडे को इसमें मटर में डालने के बाद में इसमें अच्छे से चला लीजिएगा। फिर इसके बाद में अब इसमें थोड़ा सा लास्ट में आप ना पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कीजिएगा और गरम मसाला ऐड करके इनको अच्छी तरीके से आपको खूब ना भून लेना है। तो खूब अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए आपको अच्छे से कुक कर लेना है। तो ये देखिए अब हमारी एकदम गाढ़ी टेक्सचर वाली ये अंडा और मटर की ग्रेवी बनकर रेडी है। तो अब हम इसको ना सर्व करते हैं एक प्लेट में। तो ये ना बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगेगी और ना जब आप बना के अपने घर में अपने मेम घर के मेंबर के सामने रखेंगे ना तो कोई नहीं जान पाएगा कि ये अंडे की ये सब्ज़ी है। सब सोचेंगे कि आपने आज ना मटर पनीर की सब्ज़ी बनाई है। तो इसको ना आप लोग प्लीज़ मेरे मेथड से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।